मद्रप्रदेश की धत्या जिले की पुलिस को उस समय चापे माली करना दुश्वारियों भरा हो गया जब जहासी में मोट थना छेतर में सराफा व्यवसाई की दुकान पर दुकानदार को लूट के आरोप में जवरन गारी में बैठाने की कोशिस करने पर सराफा व्यवसाई भड़क गए सराफा व्यवसाईों ने मदर प्रदेश की पुलिस को ही घेल लिया कारण पूचा मदर प्रदेश की पुलिस में बताया कि तत्या में एक लूट हुई है जिसमें लूट कामाल इस सराफाई की दुकान पर बेचा गया सुचना मिलने पर मोट कोटवाली पुलिस पोंची जहाँ व्यापारी मदरप्रदेश की पुलिस को मोट कोटवाली ले आये जहां मोड पुलिस के सामने दोनों ही पक्षो के बीद तमाम विवाद हुआ इसके बाद सिच टीवी केमरे में चेक किये गए जहां मदर प्रदेश की पुलिस की बाते सब जोटी निकली पिलाल मद्य प्रदेश की पुलिस को जहांसी पुलिस ने कडा अल्टीमिटन देकर दतिया रावना कर दिया साय थी ये भी कहा है कि बीना बताए चापे मारी करना आना भी नहीं चापे मचे आज कस्वा मौतिस के सराफव यार में मद्य प्रदेश के दतिया गी एक पुलिस आई जिसमें एक दरोगा और सिविल में दो लोग थे जो हमारे व्यापारी स्री स्याम सौनी की दुकान पर आए और उन्हें जबरन गाली में बैठाने की कोसिस की जिसमें हमारे सभी व्याप व्यापारी साथी और लौकः उन्हें रोका और व्यापारियों को एक करकर व्यापार और पूरी उनकी तसलिक के लिए सभी बात हैं बताईं लेकिन सारे उनके जो इल्याम थे वो बेविनुवार निकले और इसमें कोई भी सप्चाई नहीं है हाल्तू में जो भी दतिया की पुलिस आती है और यह कम से कम तीन से चार बार हो चुगा कि ब्यापारियों को परेशाल किया गया और को टार्गेट करते हैं किया जी यहां स्वाड़का समाच को टार्गेट करते हैं और उनसे लाखों रुपाई की रासी पूर में लीवी गई है इसके पहले अमरा से पाच्छ लाघ रुपाई लिए गये हैं जिसमें वो भी किसी काम के नहीं थी है अब यह भी पोई रुपार्यों चार लाग रुपाई की मांग की गई है कि यह चार लाग रुपाई आप देदी जिए गा और यह पूरा मेंटा सॉट आउट करवा देंगे जबकि ऐसा कुछ नहीं था ना कोई लेंडन था ना यह कोई मांग खरीदा गया था और के पुलिस मेरा कोई गना है गया चार लाग वह पूरा ना कोई मांग में घ्याए पोलिस थिम्ह परदी स्वादी है